हेलो दोस्तों, आज के वीडियो में लॉ ग्रेजुएट्स के लिए H D B financial services में निकली लीगल ऑफिसर्स की लेटेस्ट वैकेंसीज के बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देंगे। तो दोस्तों, ऐसी ही लॉ रिलेटेड यूजफुल वीडियोज को पाने के लिए जल्दी से वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, लॉ ग्रेजुएट्स के लिए H D B financial services में वैकेंसी निकली हुई है, legal officer की वैकेंसी है। तो इसके नोटिफिकेशन को आप इसकी official website careers dot H D B F S dot com means जो H D B F S dot com है, इसके कैरियर सेक्शन में जाकर के आप डाउनलोड कर सकते हैं। आपके सामने स्क्रीन पर इस वैकेंसी का कैरियर पेज ओपन है। इस कैरियर पेज में पहुंचने का मींस इस वैकेंसी के लिए डायरेक्ट अप्लाई करने का ऑनलाइन जो लिंक है वो हम आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उपलब्ध करा देंगे, उसके माध्यम से आप जो है यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। तो दोस्तों ये देखिए जो बैंकिंग फाइनेंशियल रिलेटेड इसका वर्क है और यहाँ इस वर्क में जो भी लीगल इश्यूज आते हैं उनको यहाँ पर आपको हैंडल करना होगा। तो चलिए उसके बारे में थोड़ा डिटेल से जान लेते हैं। तो दोस्तों आपके सामने स्क्रीन पर H D B financial services का official नोटिफिकेशन ओपन है, या इसे कह सकते हैं कि इसका official पेज जहां पर आपको अप्लाई करना है वो ओपन है। तो देखिए यहां पर legal officer की वैकेंसी निकली हुई है। तो ये वैकेंसी तीन दिन पहले पोस्ट की गई है ये इस वेबसाइट पर। नंबर ऑफ वैकेंसीज़ की बात करें तो यहाँ टोटल एक वैकेंसी है। और अब बात कर लेते हैं एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की, तो आपके पास लॉ डिग्री होनी चाहिए, इसके साथ साथ आपका bar council में Enrollment भी होना चाहिए। और बात करें इसके साथ तो आपको जो वहाँ वर्क करना होगा वो होगा जो लीगल मैटर्स हैं कंपनी के वो आपको हैंडल करने होंगे, लीगल इनिशिएटिव हैं उनको भी देखना होगा आपको, और जो लीगल इशूज़ हैं उनको हैंडल करने की आपकी एफिशिएंसी बहुत अच्छी होनी चाहिए। इसकी जॉब लोकेशन है नागपुर महाराष्ट्र भारत में है। और इसके बाद क्वालिफिकेशन मैंने बताई, और एक्सपीरियंस की बात करें तो मिनिमम फाइव ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए आपके पास लीगल फील्ड में वर्क करने का, एज ए advocate हो या फिर किसी लॉ फर्म में वर्क करने का हो। सैलरी की बात करें तो देखिए जो है बहुत अच्छी सैलरी वा-, मिलने वाली है, तीन लाख से लेकर के पाँच लाख जो है सैलरी आपको मिलने वाली है मंथ की, बहुत अच्छी सैलरी होगी। और दोस्तों इसमें जो है सभी डिपार्टमेंट्स हैं, सभी डिपार्टमेंट्स का वर्क देखना होगा, पोस्ट आपकी legal officer की होगी। और दोस्तों और अगर इंफॉर्मेशन की बात करें इसमें तो देखिए ये वैकेंसी आपको ओनली इंटरव्यू के आधार पर सिलेक्शन होगा। यहाँ पर एज लिमिट कोई भी नहीं है, मीन्स किसी भी एज के लोग अप्लाई कर सकते हैं, एप्लीकेशन भी कोई नहीं है, पूरी तरह फ्री है। तो आपका अप्लाई करने के लिए आपके पास क्या होना चाहिए, तो एक आपके पास सीवी होना चाहिए। वो सीवी को जो है आप पीडीएफ में बना लीजिए और उसके साथ साथ एक कवरिंग लेटर बना लीजिए और उस कवरिंग लेटर और सीवी को आपको यहाँ पर जब आप अप्लाई पर क्लिक करेंगे तो एक फॉर्म ओपन होगा जहां पर आपको बेसिक डिटेल्स भरनी होंगी और उसके बाद रिज्यूम को अपलोड करना होगा। रिज्यूम को आप अपलोड कर देंगे तो जो आपकी बेसिक डिटेल्स हैं वो सारी सबमिट हो जाएंगी, उसमें खास करके मेल आईडी और मोबाइल नंबर। तो यदि आप एलिजिबल हैं उनके अकॉर्डिंग तो वो आपको जो है मेल से सूचित करेंगे और इंटरव्यू के लिए कॉल करेंगे और इंटरव्यू में यदि आपका सिलेक्शन होता है तो आपको जॉब करने का चांस मिलेगा। बहुत बहुत धन्यवाद।